साथ कश्मीर में पहला ये ग्रिवान्स रिड्रेसल की पहला मीटिंग है तो आपने भी देखा काफी बहुत सारे लोग आये थे इसमें सरीक होने और अपना प्रोब्लेम्स को सुनाने और उसकी रिड्रेसल सीख करने के लिए अधं को गएका यो जब हम डिस्ट्रिक से बाहर गए हैं मेरे खल में यह दूसरा मेरा इपीसोड है जहां पर पहले इस रे नगर जमो में हम करते थे तो यह दूसरा स्टेप है तो इसमें लोग तो आते ही हैं आपने तो देखा उसमें और मसाहिल जो है बड़े तरह तरह की वेराइटीज है, चिटिंग की है घर में डोमेस्टिक वाइलेंस की भी है जवीन को लेकर वो भी है तो बड़े वाइड रेंज की प्रोब्लेम्स है, उसमें कई सारे प्रोब्लेम्स खाली पुलीस उसको नहीं बिलंग करता है जैसे मैंने कहीं और भी किसी और जगर में भी बताया था कि यह सब ऐसे पेचिदे मसले हैं जहां पे पाटली वो पुलीस और पाटली क्रिमनल है और पाटली सिविल है तो उसको उसके बीच में भी लोगों के लिए तो क्राइम और सिविल अलग अलग नहीं है उनके लिए तो एक मसाईल है तो उसको मद्दे नजर रख के किस तरीके से उनके मदद करें क्योंकि उनको तो ये तो नहीं है कि साब मेरे सर में दर्द है तो बाएं वाला जो है डॉक्टर अलग है और दाएं वाला डॉक्टर अलग है वो हम समझते हैं तो उसको लेकर हम कुशिश करेंगे हम अपना नेक नियत से अपने पुलीस के हिलकारों के तहत उनके साथ कानून के दाइरे में रहे कि उनकी मदद करने के लिए अब आपने इस से हटके जैसे हो कहा था कि एक और सवालालक से हम अड्रेस करेंगे नहीं ठीक है इसमें सेकुरूटी कंट्रोल में है और आपने जैसे देखा कि हम सबसे बड़ा सेकुरूटी की सबसे बड़ा फीचर जो है वो एक लौन्ड ओर्डर की और एक सडक के उपर दुकानों में स्कुलों में बिजनेसेस में एक ओर्डर उसको लेकर जो चैलेंज है हम समझते हैं कि उस पर हमने अच्छी तरीके से काबू पाया है अब दो चार टेररिस्ट बाहर से आकर ये एक नया चैलेंज हमारे लिए जरूर बना है कि पार से लोग इन्फिल्ट्रेट करके चोरी चिपे आके यहां पर कुछ चंद लोगों के साथ मिलकर एक महोल खराब करने की जो कोशिश करते हैं वो एक चैलेंज जरूर है पर हम इसको एक अलब नजरिया से देखते हैं हम ये देखते हैं कि हमारी अपने लड़के जो है इनमें सामिल नहीं है या कम है चंद लोग उनके साथ हो सकते हैं पर बड़ी आवाम जो है उनके साथ नहीं है उसको हम माइंड में रख्के हम कहते हैं कि हमारा सेकृर्टी के ऊपर कंट्रोल है देखो ना एक हिसाब से आपने में जो जवाब दिया आपको वो पहला वाला जवाब इस सवाल के लिए भी एक हिसाब से लगू होता है मैंने ये कहा कि ये प्रोब्लेम का जड़ और ओरिजिन बिल्कुल तकरिबन 90% बाहर है बाहर बंदा हमारा बंदा नहीं है कश्मीर या जम कश्मीर का नहीं है बाहर का बंदा है पाकिस्थनी है और वो वहाँ से आता है इन्फिल्ट्रेट करके या किसी तरीके से गड़े के नीचे से खोद के टनेल से आता है और आके यहाँ पे जब हमसे लड़ता है तो वो एक अलग चलेंज है अब उनकी तादाद कम है पर वो एक अब क्रास बोडर इस तरीके से करना वो चलेंज है राजरी पुँच में भी है कुछ हद तक यहां पे भी है हम इस पे काबो इसलिए पाने के लिए सक्षम होंगे क्योंकि धिरे धिरे माहौल जब बदलता जाएगा हमें पुरा उमीद है कि आवाम ही उनको पकड़ते देगा